ग्रेट माइंड्स इन mathematics की आज की वीडियो में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम अब तक के सबसे शानदार mathematician में से एक Srinivasa Ramanujan के एक्स्ट्राऑर्डिनरी जीवन और कार्य के बारे में जानेंगे। भारत के इरोड में 1887 में जन्मे Ramanujan की कहानी चमत्कार से कम नहीं है। मेरे साथ जुड़े क्योंकि हम उनकी बायोग्राफी, अचीवमेंट, theories, difficulties और उनके काम के आसपास के आरोपों का पता लगाते हैं। Srinivasa Ramanujan ने छोटी उम्र से ही mathematical टैलेंट को सबको दिखाया। फाइनेंशियल चैलेंजेस और लिमिटेड formal education का सामना करने के बावजूद उनकी ब्रिलियंस ने उन्हें मैथ के फील्ड में महत्वपूर्ण योगदान देने की अनुमति दी। Mathematics के प्रति Ramanujan के जुनून ने उन्हें लालची जिज्ञासा और अपनी क्षमताओं में अटूट विश्वास से इंस्पायर होकर इंडिपेंडेंट रिसर्च करने के लिए प्रेरित किया। 16 साल की उम्र में उन्होंने अपने स्वयं के mathematics लवर्स को असेंबल किया और क्यूबिक इक्वेशंस को हल करने के लिए अपना खुद का मेथड भी खोज लिया। 1910 में Ramanujan ने एक क्लर्क के रूप में नौकरी हासिल की, लेकिन अपने खाली समय में अपनी mathematical एक्टिविटीज को जारी रखा। उनकी इंटरेस्ट ने जल्द ही ब्रिटिश mathematician जी एच का ध्यान डिस्ट्रैक्ट किया। हार्डी, जिन्होंने उनके इंटरेस्ट को पहचाना और उन्हें कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में इनवाइट किया। कैम्ब्रिज में Ramanujan का टाइम कई इंपॉर्टेंट रिसर्च से भरा था। उन्होंने अध्ययन के इन क्षेत्रों में रेवोल्यूशनरी चेंज करते हुए theory of numbers, elliptic functions and modular forms में महत्वपूर्ण योगदान दिया। पार्टीशंस पर उनके काम थीटा फंक्शंस का मजाक उड़ाते हैं और Ramanujan प्राइम ने mathematician के रूप में उनकी रेप्यूटेशन को और मजबूत किया। Ramanujan की अचीवमेंट को कई प्रेस्टिजियस awards और मेंबरशिप्स द्वारा स्वीकार किया गया, जिसमें रॉयल सोसाइटी का फेलो चुना जाना भी शामिल है। यह सम्मान पाने वाले पहले भारतीय। Ramanujan के कॉन्ट्रीब्यूशंस में से एक संख्या pi के लिए उनके फॉर्मूले में इंप्लाइड है, जिसने इसके डिजिट्स की फेनोमेनल एक्यूरेसी के साथ कैलकुलेशन करने की परमिशन दी। उनके ने हालांकि इस ट्रांसेंडेंटल डिजिट की खोज के लिए नए रास्ते खोल दिए। मॉड्यूलर रूपों और इलिप्टिकल वर्क्स पर Ramanujan के काम का मॉडर्न डिजिट थ्योरी के विकास पर गहरा प्रभाव पड़ा। इन क्षेत्रों में उनके फेनोमेनल रिजल्ट्स आज भी mathematical रिसर्च को प्रभावित करते हैं। Ramanujan की जर्नी कठिनाइयों के बिना नहीं थी। उनके फॉर्मल ट्रेनिंग की कमी और कंटेम्परी mathematical मेथड्स से अपरिचितता ने अक्सर उनके विचारों के संचार में बाधा उत्पन्न की। इसके अतिरिक्त उन्होंने खराब स्वास्थ्य से संघर्ष किया, जो अक्सर उनके काम करने की क्षमता को प्रभावित करता था।
इसके अलावा Ramanujan को कैम्ब्रिज में एक अलग सांस्कृतिक और सामाजिक वातावरण के अनुकूल होने की चुनौती का सामना करना पड़ा। इन कठिनाइयों के बावजूद उन्होंने गणित के प्रति अपने जुनून को जारी रखा। Ramanujan के कार्यों के संबंध में कुछ आरोप सामने आए, विशेष रूप से उनके सहज ज्ञान और divine inspiration के दावों के संबंध में। कुछ mathematician ने उनके परिणामों की सच्चाई के बारे में संदेह व्यक्त किया, यह संदेह करते हुए कि वे उन तक अनकन्वेंशनल तरीकों से पहुंचे होंगे। हालांकि eminent mathematicians द्वारा Ramanujan के काम की कठोर परीक्षा ने अंततः उनके योगदान की validity और महत्व की पुष्टि की। उनके थ्योरम प्रूव हो चुके हैं और चल रहे mathematical research के इंटीग्रल पार्ट बने हुए हैं। Srinivasa Ramanujan ने अपने आप को के आम व्यक्ति बताएं, परंतु यह असत्य है। mathematician जीएच ने कहा कि वह एक ब्रिलियंट माइंड है जो कि सदियों में कुछ बार जन्म लेते हैं। Srinivasa Ramanujan का जीवन मानव कल्पना की शक्ति और सभी बाधाओं के खिलाफ ज्ञान की खोज के लिए एक डिवाइस के रूप में कार्य करता है। उनकी उपलब्धियां दुनिया भर के mathematician के लिए प्रेरणा का स्रोत बनी हुई हैं और उनकी विरासत गणित के क्षेत्र को आकार देना जारी रखे हुए है। Srinivasa Ramanujan के जीवन और कार्य के माध्यम से इस यात्रा में हमारे साथ शामिल होने के लिए धन्यवाद। गणित में महान दिमागों के बारे में अधिक आकर्षक कहानियों के लिए इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।